Hello students, Mehta school digital classes में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे पाठ दो, दादी माँ। इसके लेखक हैं शिव प्रसाद सिंह सुमन। लेखक शिव प्रसाद सिंह सुमन ने इस पाठ में अपनी दादी माँ से संबंधित जो यादें हैं उसके बारे में वर्णन किया है। उनके पास में उनके बड़े भैया हैं किशन। उनका जब पत्र आता है तो उसमें लिखा हुआ आता है कि उसकी दादी माँ नहीं रही। तब वो अतिरिक्त दुखी हो जाते हैं और अपने पिछली यादों में वो खो जाते हैं और उसी से संबंधित इस पाठ में उन्होंने वर्णन किया है। यह एक लेखक का क्या है, संस्मरण है। लेखक इसमें बताना चाहते हैं, इस पाठ के माध्यम से हमें ये बताना चाहते हैं कि हमारे जो दादा दादी माँ हैं वो हमें बहुत सारी अच्छी शिक्षाएँ प्रदान करते हैं। उनके माध्यम से हम, उनसे हम बहुत सी अच्छी बातें सीखने को हमें मिलती हैं। इस प्रकार से लेखक ने अपनी दादी से संबंधित जितनी भी यादें हैं उनसे संबंधित उन्होंने वर्णन किया है। लेखक इस पाठ में बताते हैं कि गर्मी की छुट्टियों में जब भी वह अपनी दादी माँ के पास जाता था तो किस तरह से वह अपने जीवन के मज़े लेते थे, उससे संबंधित वह बताता है। इस पाठ को प्रारंभ करने से पहले हमें कुछ चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। इस पाठ में बार बार जैसे हिंदी महीनों के नाम आते हैं, हिंदी महीनों के नाम आते हैं, जैसे चैत्र हो गया। हिंदी महीने कौन से होते हैं? चैत्र, वैशाख, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद। श्रावण के बाद क्या आता है? भाद्रपद, आश्विन। आश्विन के महीने को हम और क्या कहते हैं? क्वार का महीना। आश्विन के महीने को हम क्या कहते हैं? क्वार भी कहा जाता है। आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन। इस तरह से ये हमारे क्या होते हैं? हिंदी महीने होते हैं। जो हिंदी महीने जिस प्रकार से हमारे अंग्रेजी जो महीना है वो जनवरी से प्रारंभ होता है, उसी प्रकार से हिंदी महीने किससे प्रारंभ होते हैं? चैत्र से प्रारंभ होते हैं। तो चैत्र जो महीना है हिंदी का, वह अंग्रेजी के महीनों में कब आता है? मार्च और अप्रैल के मध्य में आता है। चैत्र का महीना मार्च और अप्रैल के मध्य। फिर उसी तरह से वैशाख का महीना कब आता है? अप्रैल और मई के मध्य। इस प्रकार से हिंदी महीने चलते हैं।
अब हम आगे इस पाठ का अध्ययन करते हैं। कमजोरी ही है अपनी, पर सच तो यह है कि जरा सी कठिनाई पड़ते ही बीसी बीसों बरस बरसात वसंत देखने के बाद मेरा मन सदा नहीं तो प्राय अनमना सा हो जाता है। लेखक क्या कह रहा है कि मेरी क्या कमजोरी है कि मेरा मन जो है थोड़ी सी भी कठिनाई होती क्या हो जाता है, मन बेचैन हो जाता है। इतना बड़ा बीसों गर्मी मतलब इतने इतना बड़ा हो गया मैं, उसके बाद भी मैं थोड़ी सी भी कठिनाई आती ही मेरा मन क्या हो जाता है, बेचैन हो जाता है। मेरे जो शुभचिंतक होते हैं, मित्र होते हैं, मुंह पर तो मुझे क्या करते हैं, मुझे प्रसन्न करने के लिए छुट्टियों की सूचना देते रहते हैं कि छुट्टियां आने वाली हैं, और पीठ पीछे मेरा क्या करते हैं, मजाक उड़ाते हैं। क्या कहकर, कमज़ोर और जरा सी प्रतिकूलता से घबराकर घबराने वाला कह करके मेरा क्या करते हैं, वो मजाक उड़ाते हैं। मैं सोचता हूँ अच्छा अब कभी उन बातों को नहीं सोचूंगा, अर्थात अपनी दादी माँ से संबंधित जो भी पिछली यादें हैं उनको सोच करके मैं क्या हो जाता हूँ, दुखी हो जाता हूँ। मैं सोचता हूँ कि मैं उन बातों को नहीं सोचूंगा, ठीक है जाने दो। सोचने से क्या होता है, लेखक क्या सोचता है अपने मन ही मन में कि उन बातों को जाने दो, अब सोचने से क्या होता है। पर बरबस मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ शीतल किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। अर्थात जिस प्रकार से सर्दी की ऋतु में शीत की किरणें आती हैं, उसी प्रकार से मेरे सामने क्या होता है कि मेरी एक शीतल स्वच्छ किसी की धुंधली छाया अर्थात दादी माँ की याद मुझे हमेशा आती रहती है, उनकी छवि मुझे याद आती रहती है। लेखक क्या कह रहा है, मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन आ गए। क्वार किसे कहा गया, आश्विन के महीने को कहते हैं। क्वार किसे कहते हैं, आश्विन के महीने को कहते हैं, जो हिंदी महीने होते हैं सितंबर और अक्टूबर के मध्य में आता है। तो उस समय क्या होता है, उस समय बारिश आ करके रुक जाती है, बारिश होना बंद हो जाती है करीब करीब, और जो बारिश का पानी है वो क्या होता है, गांव में जो छोटे छोटे तालाब और नदियां होती हैं उनमें इकट्ठा हो जाता है, और वो फिर इकट्ठा होने के बाद में उनमें क्या होते हैं, झाग भर जाते हैं। तो लेखक इसमें क्या कह रहा है, मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन आ गए हैं, मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है। दूर के सिवान बहकर आए हुए मोथा और साई की अधगली घासें, घेऊर, वन प्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार अनेक प्रकार की बरसाती घासों के बीज सूरज की गर्मी में खोलते हुए पानी में सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं। लेखक क्या कहना चाह रहे हैं मुझे ऐसे लग रहा है कि गांव के चारों ओर पानी की हिलोर, पानी क्या कर रहा है, हिलोरें ले रहा है, बहुत सारा पानी इकट्ठा हो गया है। दूर से सिवान से बह करके, दूर से सिवान से बह करके क्या होती हैं, मोथा और साई, ये सारी बरसाती जो हैं घास हैं, उनकी जो अधगली घासें हैं, घूर, वन प्याज की जड़ें, अनेक प्रकार के जो बरसाती घास हैं, उनके जो बीज हैं वो जैसे इस ल, ऐसे लगता है जैसे बरसात के बाद एकदम से गर्मी होती है सूरज की, और वहाँ पे जो पानी इकट्ठा होता है वो गर्म हो जाता है, और वो घास जो है उस पानी में इकट्ठी हो जाती हैं, बहकर आती हैं, तो वो क्या हो जाती हैं, सड़ जाती हैं और अलग सी क्या करती हैं, वो एक दुर्गंध गंध छोड़ देती हैं, अलग सी गंध छोड़ जाती हैं, वो सड़ जाती हैं। रास्तों में बारिश आने के बाद में कीचड़ सूख जाता है, सूख गया, और गांव के लड़के क्या करते हैं, किनारों पर क्या करते हैं, झाग भरे, झाग भर जाते हैं उनमें सड़ने के बाद में वो जलाशय में धमाके से कूद करके आनंद लेते हैं। लेखक क्या बताना चाह रहा है कि जिस प्रकार से अपने अपने मौसम में जैसे आम खाने का मज़ा होता है गर्मियों में, सर्दियों में हम क्या खाते हैं, गुड़ खाने का मज़ा आता है, उसी प्रकार से इन झाग भरे पानी में भी कूदने का मज़ा ही कुछ और होता है। अपने अपने मौसम की जैसे अपनी अपनी बातें होती हैं, अलग अलग होती हैं। आषाढ़ में जैसे गर्मी का महीना होता है, उसमें चाहे आम और जामुन नहीं मिलने चाहिए, चाहे नहीं मिले, उस बात की कोई चिंता नहीं है। अगहन मतलब सर्दियों के समय में चाहे चिवड़ा और गुड़ नहीं मिले, उसका भी कोई दुख नहीं है। चैत्र के दिनों में लाई के साथ में गुड़ की पट्टी नहीं मिले, क्या कह रहा है लेखक कि चैत्र के महीने में हम गुड़ की जो पट्टियां खाते हैं तो वो चाहे नहीं मिले, उस बात का कभी भी मुझे अफसोस नहीं है। पर क्वार के दिनों में, आश्विन के महीने में, आश्विन के महीने में इस गंधपूर्ण जो गंद, गंदा जो पानी है, झाग से भरा हुआ जल है, बदबू से पूर्ण, उसमें कूदना नहीं हो तो क्या होता है, बहुत अधिक बुरा लगता है, उसमें बहुत अधिक मज़े आते थे उस समय। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, भीतर ही भीतर हुड़क रहा था, मतलब भीतर ही भीतर बेचैन हो रहा था। दो एक दिन ही कूद सका। लेखक क्या कर रहा है, जब मैं छुट्टियों में वहाँ गया तो दो एक दिन ही उसमें कूद सका, फिर उसमें नहा धोकर क्या हो गया, मैं बीमार हो गया। हल्की बीमारी तो मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन क्या करें, हल्का हल्का बीमार होना तो मुझे अच्छा लगता था। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा अगर ज्वर होता है, ज्वर बुखार को कहा गया है, बुखार होता है तो सर में साधारण दर्द होता है, तब तो खाने के लिए मुझे क्या बनता है, दिन भर नींबू का पानी और साबू जो होती है खिचड़ी, वो मुझे मिलती है। लेकिन लेखक क्या कर रहा है, अब की बार जो है मैं ऐसी बात नहीं थी, इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी। ज्वर तो चढ़ गया, बुखार तो मुझे बहुत तेज चढ़ा, लेकिन वो चढ़ता ही गया। लेखक कह रहा है कि बुखार मुझे चढ़ गया, लेकिन वो ऐसा चढ़ा कि इस बार हर बार तो थोड़ा सा बुखार होता है तो मुझे क्या करता है, खाने में नींबू और साबुन मिलता है तो मुझे अच्छा लगता है, लेकिन इस बार जो बुखार चढ़ा है वो चढ़ता ही गया। इस बार के बुखार में मुझे रजाई पर रजाई ओढ़ा दी गई, फिर भी उतरा नहीं और रात के बारह बजे बाद भी मुझे बहुत अधिक ठंड लग रही थी। दिन में मैं चादर लपेट कर सोया था। फिर क्या हुआ, दादी माँ आई, शायद नहाकर आई थी। कहाँ पर? उसी झाग वाले जल में दादी माँ नहाकर आई। पतले दुबले स्नेह स्नेह शरीर पर सफ़ेद किनारे हीन धोती, सन से सफ़ेद बालों के सिरों पर सद्य टपके हुए जल की शीतलता। लेखक क्या करा, अपनी दादी के बारे में बता रहा कि किस तरह की थी। पतले दुबले स्नेह सने शरीर पर, मतलब स्नेह से युक्त उनका शरीर था, बहुत पतला दुबला, और सफ़ेद रंग की साड़ी उन्होंने पहन रखी थी जिस पर कोई किनारी नहीं थी, किनारी से हीन थी। सन से सफ़ेद, बहुत अधिक सफ़ेद बाल थे सिर पर, सद्य टपकते हुए, मतलब सद्य मतलब लगातार टपकते, सद्य का अर्थ क्या हो गया, लगातार जो उनके सिर से सर धो के आई थी तो सर से लगातार जल की बूंदें टपक रही थी। आते ही उन्होंने क्या किया, सर पेट छुए मेरे और आंचल के, अपने आंचल की जो साड़ी का जो आंचल है उसके अंदर कुछ बांध कर लाई थी तो उसकी गांठ खोल कर, किसी अदृश्य जो शक्ति, गांव में इस तरह से माना जाता है, किसी को शक्तिधारी को माना जाता है, तो अदृश्य शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुंह में डाली मेरे और माथे पर भी लगाई। और वह क्या करती थी, दिन रात मेरी चारपाई के पास से बैठी रहती थी। कभी पंखा जलती, कभी जलते हुए हाथ पैर कपड़े से सहलाती थी। सर पर क्या करती रहती थी, दालचीनी का लेप करती और बीसों बार, अनेक बार मुझे छू करके मेरे जो बुखार होती थी उसका अनुमान करती रहती थी। इस तरह से हमारे जो बुजुर्ग होते हैं वो हमारा बहुत अधिक ध्यान रखते हैं। हांडी में पानी आया कि नहीं आया, क्या दादी क्या क्या ध्यान रखती थी, हांडी में पानी उन्होंने गर्म करने के लिए डाला कि नहीं डाला, उस पानी को जो है पीपल की छाल से, मतलब पानी जो होता था उसे पीपल की छाल से छोंका जाता था, तो उसमें उसके छोंका या नहीं छोंका। खिचड़ी में मूंग की दाल एकदम मिल तो गई ना, मतलब खिचड़ी जब बनाते हैं तो मूंग की दाल बिल्कुल मिल गई ना अच्छे से, जिससे कि मुझे कोई दिक्कत नहीं हो। और दादी माँ क्या ध्यान रखती थी कि बीमार के घर में कभी भी बाहर से जो व्यक्ति आता है वो सीधे ही उसके पास में नहीं जाना चाहिए, इस बात का दादी माँ विशेष ध्यान रखती थी।
इस प्रकार से अनेक प्रकार के प्रश्न जो है वो घर पर पूछ पूछ करके और घर वालों को परेशान कर देती थी। लेकिन क्या करती थी हमारी दा, मेरी दादी माँ मेरा बहुत अधिक ध्यान रखती थी। इस प्रकार से लेखक बताता है। दादी माँ को जो है गवई गांव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम भी याद थे। लेखक क्या बता रहा है कि मेरी जो दादी माँ है उसे गांव की जो अनेक दवाइयाँ होती थी उनका भी बहुत अधिक ध्यान था, उनके नाम सबके उनको याद थे। गांव में अगर कोई भी बीमार होता था तो दादी माँ के पास ही पहुंचता था और फिर वहाँ दादी माँ वही काम करवाती थी, जैसे उनके हाथ को छू करके देखना, माथा छू करके देखना, पेट को छू करके देखना। फिर उन्हें सारी चीज़ें बताती थी, भूत से लेकर के मलेरिया, सरसाम, निमोनिया, किस चीज़ की उन्हें दिक्कत है, उन सब के बारे में दादी माँ बताती थी। महामारी और विसूचिका के दिनों में रोज सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग और गुड़ मिश्रित जलधर। लेखक क्या बता रहा है कि जब महामारी हो जाती थी और विसूचिका किसे कहा गया, हेजे को कहा गया। विसूचिका क्या होता है, हेजे को कहा गया है कि उन दिनों में जो दादी हैं रोज सुबह उठती थी, स्नान करके लौंग और गुड़ मिश्रित जलधार, मतलब लौंग और गुड़ से मिश्रित जल मिला जल देती थी। गूगल और धूप, हम अगरबत्ती वगैरह करते हैं तो गूगल धूप आता है, वो धूप करती थी। सफाई का विशेष ध्यान रखती थी। अगर दवा में थोड़ी सी भी देरी होती या मिश्री या शहद ख़त्म हो जाता था, मतलब इनमें से कोई भी दिक्कत होती, या फिर चादर या गिलाफ, गिलाफ किसे कहा गया, तकिए के कवर को, गिलाफ किसे कहा गया है, तकिए के कवर को कहा गया था कि अगर तकिए के कवर चादर बदली नहीं जाती थी तो वो क्या हो जाती थी, पागल हो जाती थी, उन्हें बहुत अधिक गुस्सा आ जाता था। क्या क्या होता था, क्या क्या ध्यान रखती थी कि लौंग और गुड़ से मिश्रित जल तैयार नहीं किया या किया नहीं, गूगल धूप किया या नहीं किया, सफाई का वो विशेष ध्यान रखती थी। दवा में अगर देरी हो जाती या फिर किस मिश्री या शहद ख़त्म हो जाता था बीमार के पास में, या फिर चादर नहीं बदली जाती थी, तकिए के कवर नहीं बदले जाते थे, तो दादी माँ को क्या हो जाता था, बहुत गुस्सा आ जाता था। लेखक कह रहा है बुखार तो मुझे अब भी अच्छा लगता है, अब भी आता है। लेखक क्या कह रहा है, अब मतलब जब लेखक बड़ा हो गया, दादी माँ उनके पास नहीं है, उसके उस समय की बता रहा है कि बुखार तो मुझे अब भी आ जाता है, लेकिन क्या होता है, मेरा नौकर जो है पानी दे जाता है, मेस महाराज अर्थात जो खाना बनाने वाला अपने मन से खिचड़ी या साबूदाना पका कर दे देता है, डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सर की शीशी, मतलब कुनैन वगैरह जो देते हैं मलेरिया में दवाई, उनके डर से मेरा बुखार अपने आप ही भाग जाता है। लेकिन लेखक क्या कर रहा है, न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का मेरा मन नहीं करता। अर्थात लेखक कह रहा है अब इस समय जो मेरा बुखार आता है उस बुखार को बुलाने का मेरा मन नहीं करता है। क्यों? क्योंकि पहले जब बुखार आता था तो क्या होता था, दादी माँ मेरा बहुत अधिक ध्यान रखती थी। पहले वाले बुखार में मेरी दादी माँ मेरा बहुत ध्यान रखती थी, इसलिए क्या होता था कि ऐसे होता था कि कोई बात नहीं अगर बुखार आ जाता था तो। इस प्रकार से लेखक अपनी दादी माँ के बारे में बता रहा है।
आगे इस कहानी के बारे में हम ने बाद में करेंगे अध्ययन। इसमें से जितना भी हमने पढ़ी है उससे संबंधित जो भी ओबीटी आपको दूंगी, आपको वो पूर्ण करनी है। धन्यवाद।